मुझे काफी इंट्रेस्टिंग लगा इसका ट्रीजर ही और मैं इस ट्रीजर से यह भी अंदाजा लगा सकता हूं कि कि यह मुवी कितना ज्यादा ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है और एक सस्पेंसियस मुवी होने वाला है और शाफा फॉल्ट विजड़ देख लगए तो यह लगा लगा है इसका जो वीडियो साउंड क्वाल्टी वह बहुत ही ज्यादा अच्छा है और बोलूगा कि इसमे देखके बहुत इंप्रेफ हुआ अच्छा है अब वाकि पब्लीक के उपर है पब्लीक क्या करते हैं क्या नहीं करते अब अगर टीजर इतना अच्छा हुआ तो पूरी मुवू देखने के बाद कैसा लगएगा टीजर तो अच्छा लगा लाइक ज्यादा कुछ पूट आउट नहीं किया है सस्पेंस रखने का ट्राइ किया मुझे लग रहा है बट हाँ काफी अच्छा तो लगा मुझे इसके जो वी एफेक्स है वो काफी ज्यादा अट्रेक्टिव लगे मुझे क्योंकि वो ऐसा बिल् अच्छा तो वह एक चीज मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी दूसरी चीज साउंड को लेकर साउंड भी काफी अच्छा था ऐसे वह वह चीज बिल्ड कर रहा था कि अच्छा आगे क्या अनला या फिर ओ यह देखके तुम्हें को मुवी पसंद आहीं जाएगी तो व काफी इंटेंस है और स्पीशियस भी है काफी और जो उसके VFX है वो ओन पॉइंट है काफी मजाया उसको देखने में अगर मैं इसकी स्टोरी की बात करूं तो इसके ट्रीजर को देखकर यह लग रहा है कि यह स्टोरी एक डियर हंट पर बनाया गया है जो कि हीरन का शिकार जाता है और जैसा कि यह मूवी का नाम है कि The Secret of देवकाली यानि कि देवकाली का रहष्य क्या है और जहां तक कि मैं इस ट्रीजर की हिसाब से अंदाजा भी लगा पा रहा हूँ कि यह मूवी एक ऐसी मूवी होगी जो कि देवकाली में एक हिरन के उपर बनी होगी या फिर स्टॉरी की जहां तक बात है मुझे लग रहा है और नाम भी है इसका देवकाली अब्यस्ली सस्पेंस तो टीजर से बिल्ड हो ही गया है बट स्टोरी वाज मुझे लग रहा है कि वह एक पर्टिकुलर ग्रूप ओफ पीपल जो है देवकाली में रहने वाले उन लोगों के लिए जो डियर है वो सेक्रेड होता है जहां तक मानने यह सुना है कि जो डेवकाली के लोग भों है वो लोग जो हिरन है उनको भगवान मांते है वर यह शहाद उसकाम मार्टे भी हैं अब लोग उनको भगवान मानते हैं थो लोगम्हे कांता है कर Clания के जो स्टैजिकार क्या गार्टा इस चीज को लेकर कर ने बनाई गई रिटेड़ यह मोवी दिखायी यह जैसा कि पता जा रहा है, लोग इनको पूछते हैं, याने कि ही रन को लोग पूछते हैं, उनको भगमान मानते हैं, तो इस चीज को लेकर बन सकती है जानों का सिकार नहीं करना चाहिए और शिकार कर रहे हैं तो गलक चीज़ है जिए नहीं करना चाहिए पुछ बिखाया गया तो शायद यह मैसेज है कि यह नहीं गरना चाहिए इनगा चाहिए यह लगता है अब पता नहीं तो यह एक खुरियोसिटी है मेरी कि यह क्या होने वाला इस मोवी मैं तो हां